नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube चैनल PFP में। आज हम बात करने वाले हैं रिलैक्सो फुटवेयर्स के बारे में। क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स आ चुके हैं और शानदार परफॉर्मेंस कंपनी ने दिखाया है। तो ऐसी सिचुएशन में क्या करना चाहिए, खरीदारी करें तो कौन से लेवल पर करें, इसके बारे में बात करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। कुछ बेहतर जानना चाहते हैं, कुछ बेहतर सीखना चाहते हैं, स्विंग ट्रेडिंग के रिकमेंडेशन पाना चाहते हैं तो एज अ मेंबर हमें ज्वाइन करने के बारे में सोच सकते हैं। तो हम देखने वाले हैं रिलैक्सो फुटवेयर्स के फाइनेंशियल रिजल्ट, जहां पर सारे फिगर्स रुपीस इन करोड़ में दिए गए हैं। टोटल इनकम के बारे में बात करें तो 675 करोड़ की टोटल इनकम है, जो कि हमें क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस के मुकाबले ऊपर जाती हुई नजर आ रही है और साथ ही साथ ईयर ऑन ईयर बेसिस भी सुधर चुका है। 609 करोड़ का प्रॉफिट रेवेन्यू, माफ कीजिए रेवेन्यू पिछले साल देखने को मिला था, जो कि फिलहाल 675 हो चुका है। तो 10-12% की ग्रोथ हमें यहाँ पर देखने को मिल रही है। तो शानदार परफॉर्मेंस यहाँ पर रेवेन्यू बेसिस पे दिखाई देता है। एक्सपेंसेस के बारे में बात करें तो टोटल एक्सपेंसेस ट्रिपल फाइव करोड़ का है, जो कि ऑफकोर्स हमें ऊपर जाता हुआ नजर आ रहा है। बिजनेस बढ़ रहा है तो रॉ मटेरियल्स के कॉस्ट भी लगने ही वाले हैं, तो ऑफकोर्स बिजनेस बढ़ता है तो खर्चे भी बढ़ने वाले हैं। अगर बात करें प्रॉफिट बिफोर टैक्स के बारे में, 120 करोड़ का प्रॉफिट बिफोर टैक्स देखने को मिला है, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस के हिसाब से 20% ऊपर है और पिछले साल 72 करोड़ से भी कम का प्रॉफिट बिफोर टैक्स देखने को मिला था। तो यहाँ पर भी शानदार ग्रोथ हमें दिखाई देती है। अगर बात करें प्रॉफिट फॉर द पीरियड के बारे में, जो कि कंपनी के लिए सबसे इंपॉर्टेंट होता है, नेट प्रॉफिट बनकर आता है 90 करोड़ का, जो कि पिछले क्वार्टर में 75 करोड़ था और पिछले क्वार्टर में, पिछले साल माफ कीजिए, पिछले साल 54 करोड़ का था। तो आप समझ सकते हैं कि शानदार ग्रोथ यहाँ पर हमें वाई वाई बेसिस पे दिखाई दे रही है। तो परफॉर्मेंस हमें सुधरता हुआ नजर आ रहा है। कोविड नाइन्टीन की वजह से जो स्टोर्स बंद हो चुके थे वो रीओपन हो चुके हैं अनलॉक की सिचुएशन में, ये सारी प्रक्रिया हो चुकी है और बिजनेस वापस ट्रैक पर आ चुका है और डिमांड बहुत ही अच्छी दिखाई दे रही है और प्रॉफिट्स भी वापस ऑन ट्रैक और हमें यहाँ पर ग्रोथ भी शानदार दिखाई देती है। तो ओवरऑल बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस रिलैक्सो फुटवेयर्स ने हमें दिखाया है। स्टॉक के बारे में चर्चा करें तो एक मिड कैप कंपनी है, 20,000 करोड़ की मार्केट कैप है। 823 का लास्ट रेट प्राइस है, जो कि 1.7% नीचे दिखाई दिया है। रिटर्न्स के प्रोफाइल के बारे में बात करें तो वन मंथ में 3% के पॉजिटिव रिटर्न्स हैं। वन ईयर के बारे में बात करें तो 14% के पॉजिटिव रिटर्न्स हैं। फाइव ईयर्स के बारे में लॉन्ग टर्म में मल्टी बैगर स्टॉक रहा है, 253% के शानदार रिटर्न्स इस स्टॉक ने हमें बना कर दिए हैं। की मैट्रिक्स के बारे में बात करें तो पीई रेशियो 90.35 है, जबकि सेक्टर का पी रेशियो 90.94 है। अब सेक्टर का पी भी महंगा है और इस स्टॉक का पी भी महंगा है। एक्चुअली ऐसा नहीं था, सेक्टर का पी इससे सस्ता हुआ करता था, लेकिन हुआ क्या कि लॉकडाउन की वजह से सब स्टोर्स बंद हो चुके थे, अर्निंग्स एकदम ही नीचे चली गई थी। तो जितने भी फुटवेयर इंडस्ट्री के स्टॉक थे सबके प्राइसेस में प्राइसेस में गिरावट तो आई थी और प्राइसेस में लेकिन हमें रिवर्सल भी देखने को मिल गया, लेकिन उतना रिवर्सल अर्निंग्स में देखने को नहीं मिला था, इसीलिए पीई रेशियो कुछ ज़्यादा ही हमें सेक्टर का ऊपर दिखाई दे रहा है। रिलैक्सो का पहले भी हमें प्रीमियम वैल्यूएशन पे ट्रेड करता हुआ नजर आता था, लेकिन 90 कुछ ज़्यादा ही हमें प्रीमियम वैल्यूएशन दिखाई दे रहा है। प्राइस टू बुक रेशियो 16.07 है, जबकि सेक्टर का प्राइस टू बुक 3.74 है। डिविडेंड यील्ड 0.15% है, तो डिविडेंड पे ज़्यादा फोकस नहीं करता, ग्रोथ वाला स्टॉक ये दिखाई देता है। अगर बात करें कंपनी के ट्रेंड के बारे में तो फाइनेंशियल ट्रेंड लगातार ऊपर जा रहा है, शानदार ग्रोथ है। 1.64 थाउजेंड करोड़ की रेवेन्यू से 2.41 थाउजेंड करोड़ की रेवेन्यू, प्रॉफिट्स तो चार साल में डबल हो चुके हैं। 2017 में 0.11 थाउजेंड करोड़ का प्रॉफिट था, जो कि फिलहाल 0.22 थाउजेंड करोड़ का 2020 में हो चुका है। तो शानदार ग्रोथ रिलैक्सो फुटवेयर्स ने हमें पिछले चार पाँच सालों में बनाकर दिया है। चार्ट्स पर हमें क्लियरली पता चलता है कि शानदार रैली दिखाई है पिछले चार पाँच महीनों से स्टॉक कंटिन्यूसली ऊपर जा रहा है। छह सौ रुपये के लेवल से ये ऊपर जाकर 900 के भी ऊपर निकल चुका था और फिलहाल हमें सिग्निफिकेंट Correction देखने को मिला 900 के लेवल पर रेजिस्टेंस फेस करने के बाद, जो कि इसका ऑल टाइम हाई भी है, और स्टॉक हमें नीचे आता हुआ नजर आ रहा है। करंट मार्केट प्राइस 823 के आसपास है। फिलहाल मार्केट में Correction बना हुआ है, तो यहाँ पर भी तेजी नहीं आ रही है, कॉन्सोलिडेशन देखने को मिलता है। आप देख पाएंगे कितने दिन हो चुके हैं, कम से कम आठ ट्रेडिंग सेशन ऑलरेडी हो चुके हैं, आठ नौ ट्रेडिंग सेशन हो चुके हैं कि स्टॉक एक ही रेंज में ट्रेड कर रहा है। 850 के लेवल पर स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस फेस करता है और एट थर्टीन एट ट्वेंटी के आसपास एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेता है और वापस वहीं से बाउंस बैक दिखाता है। तो एक यहाँ पर हमें कंसोलिडेशन चलता हुआ नजर आ रहा है। और आज की जो क्लोजिंग हुई है ट्वेंटी डेज के मूविंग एवरेज के ऊपर नीचे हुई है। दूसरे जितने भी मूविंग एवरेज है फिफ्टी डेज का मूविंग एवरेज, हंड्रेड डेज और टू हंड्रेड डेज अभी भी इंटैक्ट हमें दिखाई देते हैं। इंडिकेटर्स के बारे में बात करें तो मनी फ्लो इंडेक्स का नंबर थर्टी सेवन है, जो कि बहुत ही वीक, वीक हो चुका है। आरएसआई के नंबर के बारे में बात करें तो आरएसआई का नंबर 48.59 हो चुका है, जो कि बहुत ही वीक दिखाई दे रहा है। एमएसीडी में जो क्रॉसओवर बना हुआ है यहाँ पर भी गिरावट हो रही है, तो ऑफकोर्स बियरिश क्रॉसओवर बना हुआ है। बॉलिंजर बैंड के बारे में बात करें तो लोअर बैंड 800 का लेवल है, मीडियन है 854 का लेवल, अपर बैंड है 900 के आसपास का लेवल। पिवट पॉइंट्स के बारे में बात करें तो पिवट लेवल 780 का है और पहला पिवट सपोर्ट 745 का लेवल है। अगर बात करें इसके ऑल टाइम चार्ट के बारे में, जहां पर एक कैंडल वन मंथ को रिप्रेजेंट करेगा, जिससे हमें पता चलेगा कि स्टॉक ने कैसी मूवमेंट बना कर दी है। तो शानदार स्टॉक रहा है, मल्टी बैगर रिटर्न्स इस स्टॉक ने हमें बना कर दिए हैं। जब भी गिरावट आती है तो 20 मंथ्स का EMA as a strong support दिखाई देता है और वापस हमें तेजी कंटिन्यू रहती हुई भी नजर आती है। फिलहाल जो 20 मंथ्स का ईएमए है वो कैलकुलेट होकर आता है 631 के आसपास का लेवल। तो ऐसी सिचुएशन में इन्वेस्टर्स को क्या करना चाहिए उसके बारे में एक बार चर्चा कर लेते हैं। मेरा मानना है कंपनी का जो प्रोफाइल है बहुत ही अच्छा है, इसका वैल्यूएशन प्रीमियम ही रहता है और अभी तो कुछ ज़्यादा ही प्रीमियम हो चुका है, उसमें कोई भी डाउट नहीं है। लेकिन जो कंपनी ने परफॉर्मेंस दिखाया है, फिलहाल जो Q3 के नंबर्स दिखाए हैं वो रीजनेबली अच्छे देखने को मिले हैं। कंपनी वापस ट्रैक पर आ चुकी है, कंपनी अपना बिजनेस सही तरीके से कर पा रही है। वरना कई बार ये भी प्रॉब्लम हो जाता है कि लॉकडाउन तो ईज हो जाता है लेकिन कंज्यूमर डिमांड अलग हो जाती है, जिसके कारण कुछ प्रॉब्लम्स देखने को मिल जाए। लेकिन यहाँ पर ये सिचुएशन देखने को नहीं मिल रही है, तो लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टर्स इसे कंटिन्यू होल्डिंग कर सकते हैं। हमने इसे 600 के भी नीचे एक्यूमुलेट किया है, तो इसे आप लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू होल्डिंग कर सकते हैं और इसे एड ऑन डिक्लाइन कर सकते हैं। तो अगर आप यहाँ पर फ्रेश बाइंग करना चाहते हैं तो जो level as a strong support हमें दिखाई दे सकता है। टेक्निकली आप देख पाएंगे कि पहले यही लेवल एक ऑल टाइम हाई की तरह दिखाई दिया था, इसी वजह से ये पिछले 8-9 दिनों से यहाँ पर कंसोलिडेट करने की कोशिश कर रहा है। और यहाँ पर पहले भी एज ए स्ट्रॉन्ग सपोर्ट दिखाई दिया, 50 डेज का मूविंग एवरेज इसी पे इसी लेवल के आसपास बनकर आता है। मेरा मानना है अगर आप इस स्टॉक को लॉन्ग टर्म के लिए एक्यूमुलेट करना चाहते हैं तो जो लेवल इसकी वैल्यू के हिसाब से एक अच्छा लेवल हो सकता है वो होगा इसका 200 डेज का मूविंग एवरेज, जो कि कैलकुलेट होकर आता है 752 के आसपास का लेवल। तो अगर आपको स्टॉक कहीं पर भी 750 से करके 780 के जोन में नजर आता है तो यहाँ पर आप लॉन्ग टर्म के लिए स्टॉक को अपने Portfolio में ऐड कर सकते हैं, एक्यूमुलेट कर सकते हैं, बाय ऑन डिप्स की स्ट्रैटेजी अपना सकते हैं। और साथ ही साथ अगर आप अपना Portfolio हमसे रिव्यू करना चाहते हैं तो उसका लिंक भी हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो अगर आपकी वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, मुझे मोटिवेट कीजिए। Thank you, stay happy, happy investing.